तो तीखी चरपटी इसी फुलकी मसालेदार जो कि आप मेहनों दिन तक स्टोर कर सकते हैं हेलो आइबरियान कैसे हो आप लोग आई होब आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो हम बना रहे हैं मसाले दाल फुलकी जो कि आप मत्री भी कहते हैं इसको बनाने के लिए मेहन ले लिए अकरीब साड़े तीन सो ग्राम मैदा उसमें डाले हैं नमा काला जीरा और उसमें बड़े दो चमच घी डाले हैं तो इस टैप से ऐसे मिक्स कर लिए हैं बढ़िया से उसके बाद इसका हम डो तियार कर लेते हैं तो ये देखिए इसका डो तियार है तो इसका लोई बना लेंगे इसे रख दिये थे 10-15 मिनट के लिए रेस्ट पे तो इसे हम लोई बना के से हम अच्छे तरह से बेल लेंगे बेलन से तो ये देखिए इस टैप से ऐसे बेलना है उसके बाद इसे हम कर लेंगे चाकू की मदद से कट तो इस टैप से ऐसे चोड़े चोड़े मेरो में कट कर लेंगे और इसे हम अच्छे सेप में कट कर लेंगे आपको जैसा सेप चाहिए उस सेप से कट कर लें तो इस टैफ से हम कर लेंगे कट उसके बाद इसे हम तर लेंगे करके बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है मसालेदार फुलकी तो आप इसे एक वार जरूर ट्राय कीजिएगा तो इस टैफ से ऐसे कट कर लिए हैं उसके बाद इसे हम ऐसे हाथ पे उठा लेंगे और इसे हम डालेंगे तेल में जो कि मेरा कड़ाई गर्म हो रहा है उसमें टेल भी डाल चुके हैं तो यह देखिए इस टैफ से हम तर लेंगे इसको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है इसे आप महीने दिन तक स्टोर कर सकते हैं और तीखी चटपटी खाने का मन है तो आप ऐसे स्नेक्स बना सकते हैं तो यह देखिए इसे हम प्लट प्लट के अच्छे से फ्राइ कर लेंगे तो यह देखिए यह मेरा फुलकी बिलकुल रेडी है तो इसमें हम एट करेंगे मशाला उसके लिए ले लिए हैं लाल मिर्च पौडर तो हम ले लिए हैं तिक एनुसार डाले उसके बार डाले हैं काला नमाग अपने स्वात के अनुसार उसके बार डाले हैं इसमें चाट मसाला तो कम ज्यादा अपने अनुसार डाले और इसे हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स तो इसे हम एक प्लेट ढखके मिक्स कर लेते हैं ताकि मसाला बाहर ना निकले तो इसे हम ऐसे करके मिक्स कर लिए हैं तो य आई होप कि ये मेरा छोटा सा रेस्पी आप लोगों पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताईएगा कि आप लोगों मेरा रेस्पी कैसा लगता है तो ये रहा महिने दिन तक स्टोर करने वाला फिलकी बिल